नमस्कार, मेरा नाम है हितेश कौशिक और CivilsTap के इस मंच पे मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। आज के इस सत्र में हम हरियाणा जीके के और इकोनॉमिक्स के सवाल डिस्कस करेंगे जो आपके हरियाणा सिविल सर्विसेज एग्जाम जो 11 फरवरी को आयोजित किया गया 2024 को, उसमें पूछे गए थे। तो देखिए, एक बार हम जल्दी से सवाल देख लेते हैं जो पूछे गए थे, उनके क्या सॉल्यूशन जो हैं वो आंसर की में रहे, ऑफिशियल आंसर की में, और क्या जो है हमें लगता है कि इसके सही उत्तर है, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए, पहला कथन, अब ये जो पहला क्वेश्चन दिया गया था इसमें यह हरियाणा जी के संबंधित है। इसमें यह कहा गया था कि प्राचीन जो बुद्ध स्तूप है वो पश्चिमी दिशा में जो है वो मौजूद है ब्रह्म सरोवर के। दूसरा, ये ये जो टीला है जिसके ऊपर ये बुद्ध का स्तूप है, ये तकरीबन तीन एकड़ में फैला हुआ है और इसकी ऊंचाई चार मीटर है जमीन से, ठीक है। तो अब इन्होंने जो ऑप्शन दिए थे उसमें ना बी ऑप्शन करेक्ट है। क्यों? पहला भी कथन ठीक है, दूसरा भी ठीक है, लेकिन दूसरा पहले के बारे में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा है। पहले को दूसरा पहले को कोई सार्थक साबित नहीं कर रहा। ऑल तो दोनों आधी आधी पूरक स्टेटमेंट है, दोनों मिलके एक कथन बनेगा, लेकिन पहले की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है वो। तो इसीलिए दूसरा ऑप्शन जो है वो ठीक है, both one and two correct, लेकिन two is not the correct explanation of one. तीसरा, अब जो सॉरी दूसरा क्वेश्चन जो हरियाणा जी के से पूछा गया था, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स, यहां पे दिया गया है, युग्मों पर विचार करना है। ये कुछ इमारतें दी गई हैं, बिल्डिंग्स जो हरियाणा में मौजूद है, जैसे आराम कौसर, टॉम्ब ऑफ शेख तैयब और भाई की बावली। इसमें जो ऑप्शन गलत है वो तीसरा वाला है, भाई की बावली जो है वो महम रोहतक में नहीं है, ये गलत दिया गया था कैथल में। तो नारनौल और जो दूसरा, पहला और दूसरा ठीक है, इसीलिए आंसर केवल दो है, ओनली टू, इसमें बी आपका ऑप्शन ठीक है। सॉल्यूशन भी यही है और कमीशन के आंसर की में भी यही है। आगे भूमिया खेड़ा के ऊपर जो है वो सवाल पूछा गया था, भूमिया या खेड़ा। पहले कथन में कहा गया है कि वो एक घर के या ग्राम के देवता माने जाते हैं। दूसरे भूमिया जो है वो उनकी पूजा की जाती है शादी के समय पे। पहला जो दूध है गाय या भैंस का वो भूमिया को समर्पित किया जाता है, वो भूमिया क्योंकि देवता माने जाते हैं। तो तीनों ही जो है वो सही है, इसीलिए आंसर सी आता, तीनों ही इसमें कथन सही है। कमीशन ने भी अपने आंसर की में बिल्कुल सही इसको माना है। आगे घेटी, लागर, बासन, नौरा, ये कुछ शब्द दिए गए हैं सामने, ये इनके मतलब दिए गए हैं। बहुत आसान था, हरियाणा से ताल्लुक रखने वाले बच्चे या हरियाणा के बच्चे जो ग्राम ग्रामीण पृष्ठभूमि से हैं, शहरी पृष्ठभूमि वाले भी तकरीबन बता सकते हैं कि घेटी, घेटी गर्दन को कहा जाता है, बासन किसी बर्तन को कहा जाता है, यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है, नौरा मतलब घर के बाहर जो आंगन होता है उसे कहा जाता है। तो उसके हिसाब से सीधा एक ही ऑप्शन बचता था, वो था आपका बी, ठीक है। तो ये आसानी से इसको कोई भी सॉल्व कर सकता था, ये कोई बहुत ज्यादा मुश्किल था नहीं।
कमीशन के आंसर की और वैसे भी सोल्यूशन बी ही आता है। आगे फिर एक और आखिरी क्वेश्चन था हरियाणा जी के संबंधित, जिसमें ये बोला गया था कि सबसे बेहतरीन और सबसे संरक्षित बौली हरियाणा के महम में है। दूसरा, यौधेय काल के कुछ सिक्के और उसके मोल्ड मिलते हैं हमें तीसरी चौथी शताब्दी से रोहतक से। तीसरा, एक प्रतिमा मिली है हमें भगवान कार्तिकेय की, जिसमें वो ललितासन में बैठे हैं एक मोर के ऊपर, ठीक है, और ऐसी कहां से मिली? खोखरा कोट से। तो हमारा पहला कथन बिल्कुल ठीक है, सबसे बेहतरीन बाउली महम की बाउली है, बिल्कुल सही है। और दूसरी है आपके यौधेय काल के हमें कुछ सिक्कों के मोल्ड मिलते हैं रोहतक से, बिल्कुल ठीक है। लेकिन तीसरा, कार्तिकेय, भगवान कार्तिकेय की हमें कोई प्रतिमा मिलती है रोहतक खोखरा कोट से, ये बिल्कुल गलत है। तो पहले दो सही होने की वजह से अब इसमें केवल दो कथन सही है, आंसर बी आपका करेक्ट है। कमीशन की आंसर की भी ठीक है, यानी हरियाणा जीके का तो कोई भी सवाल कमीशन की आंसर की में जरा भी डाउटफुल नहीं है, बिल्कुल अच्छे से उन्होंने दिया है सबके आंसर्स, ठीक है। चलिए, लेकिन इकोनॉमिक्स के कुछ सवालों में थोड़ा सा जो है वो गड़बड़ी है, हम देखेंगे उनमें क्या है। पहला, consider the following statements regarding global survey on digital and sustainable trade facilitation. यहाँ पे दिया है कि इस रिपोर्ट को डब्ल्यूटीओ के द्वारा जारी किया गया। दूसरा, भारत का ओवरऑल स्कोर डेवलप्ड कंट्रीज से अच्छा था। तीसरा, ये हर दो वर्ष में जारी किया जाने वाली एक रिपोर्ट है जिसे डब्ल्यूटीओ के मेंबर कंट्रीज सब सब जो है उनमें ये सर्वे किया जाता है, ठीक है। तो अब देखो इसके आंसर में क्या था, पहला तो हाँ कि डब्ल्यूटीओ इसको जारी करता है तो पहला ठीक है इसमें, ठीक है। दूसरा दूसरा गलत है, रीजन है क्योंकि ओवरऑल स्कोर भारत का अच्छा है। अब देखो भाई, उन्होंने ना क्या किया इस रिपोर्ट में अलग-अलग रीजन के आधार पे बांट दिया और आर्थिक हालातों पे बांट दिया है देशों को। डेवलपिंग इकोनॉमीज को अलग रखा है, डेवलप्ड इकोनॉमीज को अलग रखा है, अंडर डेवलप्ड को अलग रखा है। साथ ही में उन्होंने ये भी बता दिया कि साउथ एशियन रीजन को बिल्कुल ही अलग रखा है। तो सब अपनी अपनी कैटेगरी में ऊपर नीचे जा सकते हैं। भारत जिस कैटेगरी में वो साउथ एशियन रीजन कैटेगरी है, तो उसको डेवलप्ड इकोनॉमीज के साथ कंपेयर किया ही नहीं जा सकता। कैसे कह सकते हैं कि भाई भारत का रैंक उनसे अच्छा है, तो ये वाला गलत है। तीसरा, बाय एनुअल सर्वे, हाँ ये वाला जो है ना, अब इसमें ये स्टेटमेंट बड़ी क्लोज थी। बाय एनुअल सर्वे है इतना ठीक है, और मतलब हर दो साल में होता है। डब्ल्यूटीओ के मेंबर कंट्री से आगे भी उसकी हदें हैं, वो सिर्फ डब्ल्यूटीओ के मेंबर ही नहीं और देशों को भी उसमें शामिल करता है, ठीक है, इस रिपोर्ट में। तो इसीलिए तीसरा हो गया गलत। तो सिर्फ पहला ठीक होने के कारण option A correct, commission is absolutely right, ठीक है। चलो आगे, consider the following statements regarding the corporate डेप्ट मार्केट डेवलपमेंट फंड। अब यहाँ कॉर्पोरेट डेप्ट मार्केट डेवलपमेंट फंड है, पहला कथन है it will be established as alternative investment fund, पहला ये बोलता है। दूसरा कहता है कि contribution to the fund shall be mandatory for specified debt oriented mutual fund schemes and asset management companies, के कुछ पैसा देना वो जरूरी होगा कुछ debt oriented mutual fund schemes के लिए और एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के लिए। इनिशियली इसकी जो ये पाँच साल के लिए जो है वो बनाया जाएगा और बाद में इसे सेबी के कहे अनुसार इसको आगे भी एक्सटेंड किया जा सकता है। ये हमारा क्वेश्चन था। अब देखो कॉर्पोरेट डेट मार्केट डेवलपमेंट फंड जो है, हाँ एक ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड के तौर पे तैयार किया जाएगा, पहला बिल्कुल ठीक है। दूसरा, दूसरा भी ठीक है, यहाँ पे दूसरा भी ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे देखिए दूसरा भी ठीक है। प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे हमारे हिसाब से वन भी ठीक है और टू भी ठीक है, थर्ड रॉन्ग है क्योंकि पंद्रह साल के लिए बोला गया है कि पंद्रह साल के लिए जो है इसको शुरू किया जाएगा और ये क्लोज्ड एंडेड स्कीम होगी, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है कि पंद्रह साल के लिए यहाँ पे ये ऑप्शन पूरे बिल्कुल ही गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो पहला और दूसरा ठीक है, लेकिन ऑप्शंस में पहला और दूसरा कहीं है ही नहीं, इन्होंने सिर्फ दूसरे ऑप्शन को ठीक माना है, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड वाले को नहीं। तो ये थोड़ा देखने की चीज है कि पता नहीं इस सवाल का क्या बनता है, लेकिन हमारे हिसाब से ये पहले दोनों ठीक है, बाकी इसमें थोड़ी डिस्क्रिपेंसी होने की पॉसिबिलिटी है। ठीक है जी। अब देखें, consider the following statements regarding the foreign investment, foreign portfolio investment in India. देखो पहला कि it has fluctuated drastically in the past decade, पिछले दशक में ये बड़ी इसमें तेजी से बदलाव आया, ठीक है। दूसरा 2022-23 में नेट एफपीआई जो भारत में था वो एक प्रतिशत से कम था जीडीपी के। फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट उन्नीस सौ निन्यानवे के अनुसार ये प्रमुख विधायक, विधायक जो है बॉडी है एफपीआई को लागू करने वाली भारत में, ठीक है जी। तो अब ये है, तो अब देखिए मतलब या फिर कानून है भारत में लागू किया जाने वाला। तो अब यहाँ पे देखो, अब इसके ऑप्शन में हम जाएं, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों ही कथन ठीक है। पहली बात, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भारत में पिछले दशक में बड़ी तेजी से उसने फ्लक्चुएट किया है। 2022-23 में एफपीआई भारत में एक प्रतिशत से भी कम थी, ये भी ठीक है, डेटा ओरिएंटेड है, बिल्कुल ठीक है। तीसरा, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 में जो लाई गई थी, ये प्रमुख जो है कानून है एफपीआई से जुड़ा हुआ भारत में, तीनों ही ठीक है, all three, C is correct and commission is also absolutely correct. ठीक है जी, तो बिल्कुल कमीशन ने अपनी आंसर की में भी उसे बिल्कुल वैसे का वैसा ही दिया है। Consider the following statements regarding the scheme for remission of duties and taxes on export products. अब यहाँ पे ये है कि पहला यहाँ पे स्टेटमेंट दिया, देखो ये क्या है, scheme for remission of duties and taxes on exported product, मतलब एक स्कीम है भारत सरकार की जिसमें कुछ रियायतें दी जाती हैं उन प्रोडक्ट्स को जो एक्सपोर्ट किए जाते हैं। तो पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये एक मैकेनिज्म है for exemption of taxes, duties and levies on exported product. इसके अंदर किस तरीके से बिल्कुल छूट दी जाए टैक्सेस, ड्यूटीज और लिवाइज पे, वो बताया जाता है, ये उसके लिए एक मैकेनिज्म है। ये स्कीम डब्ल्यूटीओ कंपैटिबल है और इसे इंप्लीमेंट किया जाता है end to end IT environment में। ठीक है, अब यहाँ पे कमीशन की आंसर की में बी दिया है, यानी two only is correct, but हमारे हिसाब से ये दोनों ही करेक्ट हैं, इसका आंसर वन एंड टू होना चाहिए। ठीक है जी, तो बिल्कुल ठीक है। अगला सवाल था, consider the following statement regarding prompt corrective action framework. PCA के बारे में है कि PCA supervisory norms are applicable to both government and non government NBFCs. जो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के जो, जो प्रावधान है वो सरकार और गैर सरकारी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज पे लागू होती हैं। दूसरा, discretionary action under PCA include restriction on branch expansion. तो कई जो डिस्क्रिशनरी एक्शन है पीसीए के, वो उसमें रिस्ट्रिक्शन है ब्रांच एक्सपेंशन पर। तो ये तो जो आ, इस क्वेश्चन था इसमें हम देखें तो दोनों ही स्टेटमेंट्स गलत हैं। ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं क्योंकि ये आरबीआई का जो ये प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क है ये 1 अक्टूबर 2024 से लागू होगा, अभी नहीं। ठीक है, तो करंटली नहीं है, तो इसलिए ये गलत हो गया। दूसरा, आरबीआई पीसीए वॉच लिस्ट दो प्रकार की जारी करता है, मैंडेटरी और discretionary, but restriction on branch expression expansion is not discretionary. तो दूसरा गलत हो गया, पहला भी गलत हो गया, आंसर आ गया डी, बिल्कुल सही है, कमीशन का आंसर बिल्कुल सही यहां पर दिया भी गया है। चलो नेक्स्ट आते हैं, consider the following statement regarding fugitive economic offenders act. ठीक है, अब ये आपने सुना होगा ना, जैसे कि जो लोग भाग जाते हैं बैंकों का पैसा लेके बड़ी संख्या में, बड़ा बड़ा अमाउंट में उठाते हैं और फिर भारत से रफू चक्कर हो जाते हैं। तो फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर कौन है? पहली स्टेटमेंट कहती है जो देश से भाग गया है और जिसके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी है और वो ऐसे मामलों में संलिप्त है जिसमें जो आर्थिक आपराधिक मामले हैं उसमें कम से कम 100 करोड़ की रकम शामिल है। तीसरा, इस एक्ट के अनुसार अथॉरिटीज के पास पावर है कि वो आपकी सारी संपत्ति और सारे जो एसेट है उन्हें जब्त कर सके when no conviction has been obtained. जब कोई जो है, जब किसी भी मतलब व्यक्ति को पकड़ा नहीं गया, बस उसके सारे आर्थिक संपत्ति को जब्त किया जा सकता है। Financial Intelligence Unit is a nodal agency to implement the act. तो एफआईयू इसको इंप्लीमेंट करने वाली प्रमुख एजेंसी है। तो अब देखें 2018 की फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट के अनुसार के स्पेशल पावर, स्पेशल कोर्ट को ये पावर दी जाती है कि वो सारी संपत्ति और सारे जो उससे जुड़े हुए जितने भी एसेट्स हैं उनको जब्त कर सकता है जिसने 100 करोड़ से ज्यादा का कोई घपला किया है या और वो अभी भारत की जुरिडिक्शन से बाहर है तो ये लागू होता है। दूसरा, अब इसके अंदर क्या है कि under the act empowered to confiscate assets even when no conviction. दूसरा वाला जो स्टेटमेंट है वो भी सही है कि अगर व्यक्ति को पकड़ा नहीं गया, डिटेन नहीं किया गया, तब भी जो है वो उसके खिलाफ उसके सारे जो है वो एसेट जब्त किए जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो तीसरा है, ठीक है, अब वो गलत है, एफआईयू नोडल एजेंसी नहीं है इसको लागू करने वाली। तो FIU is not the nodal agency to implement this. आगे सीडब्ल्यूएस पे आते हैं। अगला सवाल जो था वो periodic labour force survey report से था। सीडब्ल्यूएस एक अर्बन एरिया जो में मौजूद है, वो basically is measured at interval of three months. मतलब जो अब ये है कि करंटली वीकली स्टेटस जो है ना वो लेबर फोर्स सर्वे के अनुसार वो हर तीन महीने के बाद लिया जाता है, ये पहला कथन कहता है। दूसरा, प्रेजेंट लेबर फोर्स जो पार्टिसिपेशन रेट है और अनएम्प्लॉयमेंट रेट वो दोनों गिर रहे हैं जब हम बेस ईयर 2017 और 18 से कंपेयर करते हैं तो, ठीक है। तो इसमें जो पहला स्टेटमेंट है वो ठीक है, दूसरा जो है वो रॉन्ग है। देखो कैसे, पहला स्टेटमेंट ठीक कैसे है कि करंटली वीकली स्टेटस जो है वो तीन महीने के बाद लिया जाता है, स्टेटमेंट वन ठीक हो गया। दूसरा कि एलएफपीआर स्टेटस, अब ये कहता है कि ये गलत क्यों है कि वो गिर नहीं रहा, labour present labour force participation rate और अनएम्प्लॉयमेंट रेट वो गिरा नहीं है, बढ़ा है, इसी वजह से ये इनकरेक्ट हो जाएगा आपका। तो इसी कारण से आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, statement one only is correct. आगे consider the following statements regarding recently released Reserve Bank of India regarding treatment of willful defaulters and defaulters and large defaulters directions 2023। अब ये दिया गया है यहाँ पे, ये कहते हैं ये डायरेक्शंस जो हैं वो सभी रेगुलेटेड एंटिटीज पे लागू होती है, चाहे वो नाबार्ड है, सिडबी है या एग्जिम बैंक है। दूसरा, एक wilful defaulter borrower needs to be reviewed and finalized within six months of an account being classified as non-performing asset. एक कोई भी ऐसा विलफुल डिफॉल्ट है बोरोवर, उसको रिव्यू किया जाना चाहिए और फाइनलाइज किया जाना चाहिए छह महीने के अंदर और नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्लासीफाई हो जाने के बाद, ठीक है। तीसरा, लेंडर कैन नॉट प्रोसीड। अब जिसने भी लोन दिया वो बैंक ना, वो गारंटर के खिलाफ जो है वो कोई एक्शन नहीं ले सकता जब तक उसने जिसको असल में लोन दिया डेप्टर को, उसके खिलाफ सारे एक्शन ना ले ले, ठीक है। आखिर में जब गारंटर के पास जाएगा, जब वो जिसको लोन दिया था उससे कुछ वसूल नहीं कर पाता तभी जा पाएगा, ठीक है। तो ये तीसरे कथन में है। तो इसमें पूछा था how many of the statements are correct. अब इसमें क्या है, ये जो आपका ऑप्शन है इसमें सी इन्होंने ठीक कहा है, ठीक है, सॉरी बी ठीक कहा है, वन एंड टू आर करेक्ट, पर हमारे हिसाब से ये थर्ड भी करेक्ट है, ठीक है। तो कमीशन की आंसर की में वन एंड टू करेक्ट है, जो आंसर बी है। हमारे हिसाब से ये थर्ड वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है, यही बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है तो इसमें आंसर सी आना चाहिए, कमीशन का आंसर की में जो आंसर है वो बी है। आगे अब ये कुछ जो है वो absolute advantage theory, theory of big push, theory of low level equilibrium trap, balance growth theory, सामने जो है वो लोग दिए गए हैं जिन्होंने ये थ्योरीज दी हैं। अब ये देख लो, absolute advantage theory is given by Adam Smith, big push by Paul Rosenstein Rodan, and theory of low level equilibrium trap by Richard R Nelson, balance growth theory Ragnar Nurkse. और इसी वजह से आपका आंसर आ जाता है सी, ठीक है जी। तो सी इसमें आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। Gini index is graphical representation of distribution of income और ऑफ वेल्थ। तो जिनी इंडेक्स जो है वो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है इनकम या वेल्थ की। दूसरा, जिनी इंडेक्स जो है greater degree of income inequality देता है, ठीक है। और value of Gini index has increased among regular workers while it is decreased between casual workers in India as per India wage report, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या था कि पहला जिनी इंडेक्स जो है ना वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम अगर की बात हम करते हैं तो वो तो लॉरेंस कर्व से आइडेंटिफाई किया जाता है, ना कि जिनी कोफिशिएंट से, ठीक है। Degree of income inequality measure की जाती है लॉरेंस जिनी कोफिशिएंट से, तो ठीक है, इनइक्वालिटी मेजर की जाती है उससे, तो तो पहला तो बिल्कुल गलत है। दूसरा, अब दूसरा यहाँ पे कि <clears throat> higher the Gini index greater the degree of income equality. अब जब इनइक्वालिटी है तो बेसिकली दूसरा इनकरेक्ट है, तो Gini coefficient which is derived from Lorenz curve can be used as indicator of economic development in the country. ठीक है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए यूज हो सकता है, तो इसीलिए जो है आपका, ठीक है। अब देखो जिनी इंडेक्स ग्रेटर इनइक्वालिटी को दिखाता है with high income individuals receiving much larger percentages of total income of population. तो दूसरा इनकरेक्ट है आपका। तीसरा जीनी इंडेक्स जो है वो बड़ा है रेगुलर वर्कर्स में while it has decreased among casual workers. तो इसमें ये वाला जो है वो ऑप्शन आपका ठीक है, सी। तो पहले दो जो हैं वो गलत हैं, थर्ड इज करेक्ट। ठीक है, तो सी ऑप्शन इज करेक्ट है इसमें। चलो, ये तो बिल्कुल जो तीसरी स्टेटमेंट है वो बिल्कुल फैक्चुअली है ये कि जिनी इंडेक्स जो है वो रेगुलर वर्कर्स के लिए जो है बड़ा है और कैजुअल वर्कर्स के लिए जो है वो घटा है इंडिया वेज रिपोर्ट के अनुसार। नेक्स्ट आ जाता है आपका बारहवां जो सवाल था, ये था इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन एक वर्ल्ड बैंक का ऑर्गन है जिसका मकसद, जिसका काम है to finance private sector in developing countries. ICIOD International Centre for Integrated Mountain Development is intergovernment knowledge and learning centre situated in Switzerland. ठीक है, तीसरा All India Rural Financial Inclusion Survey is conducted by Reserve Bank of India for five years. देखो पहला अगर आप यहां देखें तो पहला यहां पे ठीक है, क्यों? क्योंकि आईएफसी जो है वो वर्ल्ड बैंक का एक ऑर्गन है और to finance private sector in developing countries, बिल्कुल ठीक है। दूसरा ICIOD is centre for mountain development और स्विट्जरलैंड में नहीं है, ये मौजूद है खुमलतार में, ललितपुर में, काठमांडू वैली नेपाल में, तो ये इनकरेक्ट हो गया। तीसरा, तीसरा आपको दिया है कि All India Rural Financial Inclusion Survey RBI के द्वारा कराया जाता है, आरबीआई नहीं नाबार्ड कराता है इसे, ठीक है, National Bank for Agriculture and Rural Development. तो दूसरा गलत, तीसरा गलत, सिर्फ पहला ठीक, यानी कि ऑप्शन आपका सी इसमें करेक्ट है, कमीशन के आंसर की में भी और ओरिजिनल सॉल्यूशन में भी। ठीक है जी, चलो आगे, consider the following statements related to Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. अब यहां पर हम जनधन योजना के संदर्भ में दिया गया है, पहला कि it provide access to financial and social services at affordable cost. तो पहला कहते हैं कि भाई वो एक्सेस देता है फाइनेंशियल और सोशल सर्विसेज पे अफोर्डेबल कॉस्ट पे। दूसरा, use of technology to lower cost and wider reach, इसमें टेक्नोलॉजी का यूज होता है और दूर तक रीच होती है और ज्यादा लोगों में फैलती है। तीसरा, opening of basic saving bank.
Deposit account in camp board with minimum balance of rupees five hundred and zero charges. चौथा, issuance of indigenous debit card. अब देखो यहाँ पे ये जो ऑप्शन है इसमें पहला है it provides financial services only not at affordable cost, ऐसा कुछ भी नहीं है। दूसरा यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, हाँ यूज ऑफ टेक्नोलॉजी तो होता ही है, करेक्ट है, ठीक है। तीसरा बेसिक सेविंग डिपॉजिट अकाउंट जो है वो मिनिमम बैलेंस उसमें कोई भी रखने की जरूरत नहीं है, जीरो बैलेंस होते हैं। यहाँ पे इन्होंने पाँच सौ रुपए का है, ये गलत है। और चौथा ऑप्शन ठीक है, इंडिजीनियस डेबिट कार्ड इशू किए जाते हैं। तो दूसरा और चौथा ठीक है, यानी टू एंड फोर आपका इसमें सही ऑप्शन बनता है, ठीक है। Two and four is correct, answer C. Next, consider the following statements related to the coaching scheme under the umbrella scheme Shreyas. पहला, it provide coaching of good quality for economically disadvantaged SCs, BCs and minorities. तो ये जो economically disadvantage schedule caste, OBC और माइनॉरिटी है, उनके लिए कोचिंग प्रोवाइड करती है स्कीम। दूसरा, सीलिंग जो टोटल फैमिली इनकम, मतलब जो इसका फायदा उठा सकती है वो आठ लाख प्रति साल है, प्रति वर्ष है। तीसरा, रेशियो ऑफ एससी और ओबीसी स्टूडेंट सेवेंटी थर्टी होना चाहिए और थर्टी परसेंट सीट जो है वो महिलाओं के लिए हर कैटेगरी में रिजर्व होनी चाहिए। Ratio of SCs, OBCs and minority students is fifty thirty and twenty, ठीक है। तो देखें कौन सा इसमें ठीक है। इसमें जो है ना आपका, ये देखो free coaching S C B Cs and OBCs के लिए, तो ये कोचिंग देते हैं सिर्फ इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज एससीज और ओबीसीज को, ठीक है। तो यहाँ पे जो माइनॉरिटी शब्द है इसकी वजह से ये गलत हो गया। आगे आठ लाख प्रति माह आ, से कम इनकम होनी चाहिए, ये भी ठीक है, तो दूसरा ठीक है, पहला गलत है। तीसरा हो गया आपका एससी ओबीसी रेशियो सेवेंटी थर्टी है और जेंडर इंक्लूसिविटी थर्टी परसेंट है, तो तीसरा ठीक है। चौथा हो गया कि फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी का रेशियो, अब ये गलत है, एससी ओबीसी और माइनॉरिटी का जो है वो फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी है, ठीक है, ठीक है जी। तो इसमें आ गया आपका, ठीक है, तो आंसर इसमें है टू एंड थ्री, ठीक है, टू एंड थ्री। चलो, तो ये था आपका सॉल्यूशन जो हमने देखा एचसीएस एग्जाम में पूछे गए हरियाणा जीके के सवालों का और आपके जो है ओवरऑल जो हरियाणा जीके प्लस इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस का, ठीक है जी। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे। जय भारत, जय हिंद।